शादी पार्टी में जाना है और चेहरा इतना ज़्यादा मुरझाया हुआ है, ग्लो तो है ही नहीं, क्या करूं, ये चेहरा लेके जाऊंगी? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। तो मैं बताती हूँ ना क्या करना है आपको। ये फेशियल आप कर लो, परत दर परत आपकी स्किन ऐसी ग्लो करेगी, स्टेप बाय स्टेप आपकी स्किन ऐसी चमकेगी कि आप देख के खुद ही हैरान हो जाओगे।
हाय मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, अपनी लाइफ में मस्त होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आज फिर आप सभी के लिए एक नई वीडियो लेकर के आई हूँ। जी हाँ, आज के वीडियो में आप सभी के साथ homemade फेशियल शेयर करने जा रही हूँ। अगर इस फेशियल को आप हफ्ते में एक बार लगाते हैं तो आपकी स्किन कोरियन स्किन जैसी टाइट और चमकदार होगी। आपकी इस पे जो एंटी एजिंग की प्रॉब्लम है, झुर्रियां हैं, उम्र के पहले आपकी स्किन लटक गई है, आपकी स्किन की रौनक कहीं खो गई है, तो इस फेशियल को आप करते हैं तो तुरंत ही आपके चेहरे पे एक डायमंड जैसी चमक आती है। जी हाँ, तो आज मैं आप सभी के साथ राइस फेशियल शेयर करने जा रही हूँ। आप सभी जानते हैं राइस हमारे स्किन को व्हाइट करता है, ब्राइट करता है, टाइट करता है और हर तरह के दाग धब्बों को दूर करता है। तो दोस्तों, आज का जो फेशियल है ना, इसके फोर स्टेप हैं और स्टेप बाय स्टेप आपकी स्किन निखरती चली जाएगी। आपकी स्किन पे जो डेड स्किन जमा है, जो एक काली सी लेयर जमा है, जिस वजह से आपकी स्किन लाइट और ब्राइट नहीं दिखती है, तो ये फेशियल आपकी स्किन पे जो एक काली सी लेयर जमा है उसे निकाल के एक बार में ही बाहर कर देता है। और चलिए देख लेते हैं इस राइस फेशियल को हम घर पे किस तरीके से बनाएंगे, किस तरीके से अपने स्किन पे लगाएंगे। पूरा वीडियो देखेंगे तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। और कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी जानकारी आपको मेरे से लेनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिएगा। मेरी आईडी है बबीता राज के नाम से, ठीक है। तो चलिए फटाफट देख लेते हैं।
तो दोस्तों, आज का फेशियल करने के लिए आपको फोर स्टेप फॉलो करने होंगे और फोर स्टेप में हम जो रेमेडी बनाएंगे वो हम राइस से ही बनाएंगे। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ चार बड़े चम्मच चावल। जी हाँ, आप जो भी चावल खाते हैं, राइस खाते हैं, आप वही राइस लेंगे। आप सभी जानते हैं राइस हमारी स्किन को टाइट करता है, हमारी स्किन को ग्लास स्किन बनाता है, हमारे स्किन से एंटी एजिंग की प्रॉब्लम को दूर करता है, हमारी स्किन को वाइट ब्राइट बनाता है। तो दोस्तों, अगर आपने फेशियल नहीं कराया है या फेशियल नहीं कराना चाहते हैं तो ये फेशियल आप हफ्ते में एक बार ज़रूर करिएगा। आपकी स्किन इतनी ज़्यादा यंग, इतनी खूबसूरत, बेदाग होने वाली है कि आप खुद ही हैरान हो जाएंगे। तो चलिए, अब यहाँ पे आपको इस राइस का क्या करना है, इन चावलों को हम धुल के साफ़ कर लेते हैं। जब हम राइस पकाते हैं तो हम जिस तरीके से पानी से चावलों को साफ़ करते हैं, ठीक उसी तरीके से आपको उसे साफ़ कर लेना है। यहाँ पे देखिए, मैंने राइस को अच्छे से साफ़ कर लिया है। साफ़ करने के बाद आपको यहाँ क्या करना है, एक बड़ा सा भगोना लेना है जिसमें आपको राइस पकाना है, ठीक है। अब यहाँ पे हम राइस को पकाएंगे। तो मैंने यहाँ पे एक बाउल, बड़ा भगोना आप कह सकते हो, बाउल नहीं है ये, बड़ा भगोना है। और इसमें सारा हम जो चार बड़े चम्मच राइस लिए हैं उसे डाल देते हैं। अब इसमें हम कम से कम दो बड़े कप पानी ऐड करेंगे। जो कॉफ़ी मग होता है ना, उतना पानी डालना है। आप समझ रहे होंगे जब हम राइस पकाते हैं जितना पानी डालते हैं उससे एक्स्ट्रा पानी आपको डालना है, ठीक है। क्योंकि हम चार रेमेडी बनाएंगे तो एक यहाँ पे हम सीरम भी बनाएंगे जो हम रोज़ाना लगाएंगे। तो यहाँ पे हमने राइस को पकने के लिए गैस पे रख दिया है और यहाँ पे देखिए जब राइस में दो तीन उबाल आने लगेगा, ठीक है, और जब हमारा जो पानी है राइस वाटर वो थोड़ा थिक सा हो जाएगा तो हम यहाँ पे इस पानी को निकाल लेंगे, ठीक है। तो मैं एक बाउल में इस पानी को निकाल लेती हूँ और इस पानी से हम फोर स्टेप में जो सीरम बनाएंगे उसे हमें रोज़ाना रात में लगाना है, जिससे आपकी पिगमेंटेशन, झाइयाँ, डार्क स्पॉट भी दूर होगी और एंटी एजिंग की प्रॉब्लम भी दूर होगी। तो यहाँ पे चार बड़े चम्मच हमने राइस वाटर निकाल लिया है। तो दोस्तों इस तरीके से आपको चार बड़े चम्मच राइस वाटर निकाल लेना है। राइस वाटर निकालने के बाद इन चावलों को फिर से पकने के लिए गैस की फ्लेम स्लो करके रख देंगे। जब राइस हमारे बिल्कुल पक जाएंगे, सॉफ्ट हो जाएंगे, हल्का गीलापन रहेगा, तो फिर बताती हूँ आपको क्या करना है। तो देखिए हमने जो राइस वाटर निकाला था इसे हम एक साइड में रख लेते हैं। फोर स्टेप में हम इसका सीरम बनाएंगे, ठीक है, समझ गए ना। तो इसका भी काम नहीं है, इसे हम फ्रिज में रख देते हैं। तो दोस्तों राइस हमारे बिल्कुल पक चुके थे, सॉफ्ट हो चुके थे। उसके बाद यहाँ पे मैंने क्या किया है, मिक्सर जार लिया है, इसमें सारा राइस मैं डाल देती हूँ। और राइस डालने के बाद इसका हमें पेस्ट बनाना है, फाइन पेस्ट क्रीम जैसा, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ पे जो राइस हमने पकाए थे इसका बिल्कुल क्रीम बन चुका है। इसको मैंने पीस लिया है। गरम गरम ही पीसिएगा, ठंडा नहीं होने दीजिएगा। अगर आपको बहुत ज़्यादा थिक लग रहा होगा तो थोड़ा सा इसमें मिल्क या वाटर डाल के फिर से आप पीस लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल क्रीम जैसी होती है राइस क्रीम, उस तरीके से ये हमारा पेस्ट बनके रेडी हो चुका है। तो दोस्तों सबसे पहले जो स्टेप होगा हमारा वो होगा स्क्रब का। तो स्क्रब बनाने के लिए हमने यहाँ पे जो राइस क्रीम बनाई है, पेस्ट बनाया है, वो हमने यहाँ पे एक बड़ा चम्मच लिया है। इस तरीके से आपको लेना है। अब दूसरी चीज़ इसमें जो ऐड करनी है वो मैं यहाँ ले रही हूँ मसूर दाल का पाउडर। ये मैंने हाफ स्पून लिया है। जो लाल वाली मसूर दाल होती है ना, उसे घर पे मिक्सर में पीस लीजिए, आप उसे लेंगे, ठीक है। और इसे भी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसूर दाल हमारी स्किन की रंगत को निखारता है और हमारी डेड स्किन को भी निकाल के बाहर कर देता है। इसके बाद मैं इसमें जो ऐड करने जा रही हूँ वो ले रही हूँ शुगर, चीनी। जी हाँ, अगर आपकी चीनी बड़े दानों वाली है तो आप उसे दरदरा पीस लीजिए। अगर आपकी चीनी बिल्कुल छोटे-छोटे दाने वाली है तो पीसने की ज़रूरत आपको नहीं है। ये भी आप हाफ स्पून लेंगे, इसे डाल के अच्छे से आप मिक्स कर लेंगे। जी हाँ, मिक्स हो चुका। इसके बाद मैं यहाँ पे जो ऐड करने जा रही हूँ वो ले रही हूँ हनी, शहद। शहद हम लेंगे हाफ स्पून। बहुत अच्छा मॉइस्चराइज़र है जो हमारी स्किन को हील करता है, नरिश करता है। इसे भी डाल के आपको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आप हफ्ते में तीन बार स्क्रब करते हैं तो आप इसी स्क्रब को हफ्ते में तीन बार अपने चेहरे पे करते हैं तो आपकी सारी डेड स्किन निकलती है, आपकी स्किन की गंदगी निकल जाती है और आपकी स्किन बहुत ज़्यादा क्लीन हो जाती है। तो ये हमारा स्क्रब बनकर रेडी हो चुका है। तो चलिए सबसे पहले आपको क्या करना है, फेस वॉश करना है। फेस वॉश करने के बाद रोज़ वाटर या मिल्क से अपने फेस को अच्छे से क्लींजिंग कीजिए, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ। फेस को अच्छे से क्लीन कर लीजिए और क्लीन करने के बाद यहाँ पे हम करेंगे स्क्रब। स्क्रब हफ्ते में सिर्फ दो बार करना चाहिए अगर आपकी स्किन ऑयली है, या तीन बार कर सकते हो ज़्यादा से ज़्यादा। और अगर आपकी स्किन रूखी, बेजान है, ड्राई है तो हफ्ते में सिर्फ आपको एक बार स्क्रब करना चाहिए। ये स्क्रब आप फुल बॉडी पे भी कर सकते हैं। ये स्क्रब आपकी स्किन को स्मूथ भी बनाता है, साथ ही आपके चेहरे पे जो धूल मिट्टी गंदगी है, ब्लैक हेड्स हैं, वाइट हेड्स हैं, डेड स्किन जमा है, जिस वजह से आपकी स्किन ग्लो नहीं करती है, चमकती नहीं है, तो ये एक बार में आपकी स्किन से ये सारी प्रॉब्लम को दूर कर देता है और आपकी स्किन को ऐसा चमका देता है कि आप खुद भी हैरान हो जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने तीन मिनट तक इस स्क्रब को किया है पूरे फेस पे अच्छे से। उसके बाद अब मैंने यहाँ पे कॉटन के कपड़े को पानी में डिप करके निचोड़ करके इस तरीके से पूरे फेस को क्लीन कर लिया है। और आप देखिए मेरे फेस पे कैसा ग्लो आया है। अभी क्या आप स्टेप बाय स्टेप देखिएगा मेरी स्किन कैसे ग्लो करती है। अब यहाँ पे हम दूसरे स्टेप में जो बनाएंगे वो मसाज क्रीम बनाएंगे। जी हाँ, इसके लिए हम एक बड़ा चम्मच राइस पेस्ट लिया है जो क्रीम हमने बनाई थी। इसमें हम जो ऐड करने जा रहे हैं वो ले रहे हैं आलमंड ऑयल। ये हम लेंगे हाफ स्पून। बादाम का तेल, ये प्योर है, ठीक है, और ये आपकी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे पहुंचाएगा क्योंकि विटामिन ई से भरपूर है। इसके बाद मैं यहाँ पे जो ऐड करने जा रही हूँ वो लिया है मैंने एलोवेरा जेल। अभी मैंने हाफ स्पून ही लिया है। अभी इसमें कुछ चीज़ें मिक्स करके फिर से मैं इसमें ऐड करूँगी। अगर आपके पास फ्रेश है तो आप फ्रेश लीजिएगा। जी हाँ, अब यहाँ पे मैं जो ऐड करने जा रही हूँ वो ले रही हूँ मैं केसर। अगर आपके पास है तो आप डालिएगा, नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसे स्किप कर दीजिएगा। केसर हमारी रंगत को फेयर करता है तो तुरंत ही आपके चेहरे पे निखार भी लाता है। तो इसे डाल के अच्छे से हमने मिक्स कर ली। मिक्स करने के बाद यहाँ पे मैं हाफ स्पून फिर से एलोवेरा जेल डाल रही हूँ, ठीक है। इसे डालते हैं और इसे डालने के बाद मैं यहाँ पे हाफ स्पून रोज़ वाटर भी ऐड करती हूँ। सारी चीज़ें डाल के आपको बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है। जब आप इसे अच्छे से मिक्स करोगे ना तो लगेगा कि ये जो क्रीम है वाकई क्रीम जैसी बन गई है। तो ये हमारी मसाज क्रीम बन के रेडी हो चुकी है। तो सेकेंड स्टेप में हम फेस पे मसाज करेंगे, जिसे हम कहते हैं एंटी एजिंग मसाज। तो थोड़ी सी क्रीम लेंगे, पूरे फेस पे डिप डिप करके फैलाएंगे और सर्कुलेशन मोशन में अच्छे से मसाज करेंगे। आपको लगता होगा कि मैं बहुत तेज़ हाथ चला रही हूँ, जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, मैं आराम से कर रही हूँ, बट मैंने वीडियो को फास्ट कर दिया इसलिए आपको ऐसा लग रहा है, ठीक है। तो ये मसाज आपको कम से कम आठ नौ मिनट करना है और इससे आपका ब्लड सर्कुलेशन काफ़ी अच्छा होगा, जिससे आपकी स्किन पे एक चमक आएगी, एक ग्लो होगी और आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करेगा।
जो यहाँ पे हमने आलमंड ऑयल मिक्स किया है जो विटामिन ई से भरा हुआ है और हमारे स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो ये क्रीम आपकी स्किन को ग्लास स्किन बनाने में बहुत ही ज़्यादा मदद करती है। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा रूखी बेजान है तो आप यहाँ पे दो विटामिन ई कैप्सूल भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने मसाज कर लिया और मेरी स्किन पे ग्लो देख रहे हैं ना, मेरी स्किन इतनी ज़्यादा ग्लो कर रही है कि मैं अंदर से खुश हो रही हूँ कि वाकई होम रेमेडी काम करती है। जो हम फेशियल करा के आते हैं ना, तुरंत असर नहीं करता है, बल्कि तुरंत पैसे बहुत ज़्यादा खर्च हो जाते हैं। तो दोस्तों अब यहाँ तीसरे स्टेप में हम फेस पैक बनाएंगे। इस फेस पैक को बनाने के लिए मैंने एक बड़ा चम्मच राइस पेस्ट लिया है। इसमें मैं जो ऐड कर रही हूँ वो ले रही हूँ चंदन पाउडर हाफ स्पून। इसे भी डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस फेस पैक को आप हफ्ते में दो, तीन, चार बार भी लगा सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे जो ऐड कर रहे हैं हाफ स्पून मैंने यहाँ पे लिया कस्तूरी हल्दी, इसे भी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब यहाँ पे मैं जो ऐड करने जा रही हूँ वो मैं यहाँ ले रही हूँ लेमन पील पाउडर, जो हमारे स्किन की रंगत को निखारेगा, हमारे स्किन के दाग धब्बों को लाइट करेगा और हमारे स्किन को पे एक ग्लो भी लाएगा। तो ये आपको लेना है हाफ स्पून। अगर आपके पास लेमन पील पाउडर नहीं है तो आप यहाँ पे ऑरेंज पील पाउडर भी ले सकते हैं। अब इसके बाद मैंने यहाँ पे हाफ स्पून शहद डाला है, हनी डाला है। शहद डालने के बाद मैं यहाँ पे रॉ मिल्क डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच, जी हाँ कच्चा दूध डाल रही हूँ और इसे भी डाल के अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है, रूखी रहती है, बेजान रहती है तो आप यहाँ पे ग्लिसरीन या coconut oil half spoon add कर सकते हैं। सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है। इस फेस पैक को आप बना के स्टोर भी कर सकते हैं। जी हाँ, ये आपके चेहरे की रंगत को भी फेयर करता है, साथ ही आपकी स्किन से स्पॉट्स को भी दूर करता है। तो ये देखिए हमारा फेस पैक बन के रेडी हो चुका है। अब इसे हम लगाते हैं अपने चेहरे पे, ठीक है। पूरे फेस पे आपको इसे अच्छे से अप्लाई कर लेना है, एक मोटी सी लेयर लगा लेना है और इसे लगा के कम से कम आपको 30-35 मिनट रखना होगा। आप टीन एजर में तो भी आप इस फेस पैक को लगा सकते हैं, बट पहली बार कोई भी हम रेमेडी लगाते हैं तो एक पेस्ट टेस्ट ज़रूर करते हैं, क्योंकि सबको हर चीज़ सूट नहीं करता है। तो इसे लगा करके मैं रखती हूँ, फिर ये सूखने के बाद इसे हटा के मैं इसका रिजल्ट दिखाती हूँ। रिजल्ट कितना मैजिक आया आप खुद ही देख के हैरान हो सकते हैं। ये देखिए स्किन पे ऐसा ग्लो आया है कि मैं डायमंड फेशियल भी जाकर पार्लर में कराती हूँ तो ऐसा ग्लो मेरे चेहरे पे तुरंत नहीं आता है। जी हाँ, तो कॉटन के कपड़े को पानी में डिप करके पूरे फेस को अच्छे से क्लीन करने के बाद मैंने अपने चेहरे को पानी से सिर्फ धुला है। फेस वॉश का यूज आपको चार पाँच घंटे तक नहीं करना है। और चेहरा ऐसा चमक गया ना कि मैं खुद भी हैरान हो गई, इतना ज़्यादा ग्लो, इतना तो मैं डायमंड फेशियल भी कराती हूँ तो तुरंत नहीं आता है। इसके बाद मैं अपने चेहरे पे क्या लगाती हूँ, सीरम। जी हाँ, और ये सीरम आपको भी लगाना है। ये राइस सीरम है जिसे आपको रोज़ाना लगाना है।
और इसे लगा करके आपको तीन मिनट तक मसाज करना है, जो रेमेडी हमारी स्किन की गहराई में जाएगी और हमारी स्किन को अंदर से हील करेगी, एंटी एजिंग की प्रॉब्लम को दूर करेगी, स्किन को वाइट करेगी, ब्राइट करेगी। तो इस सीरम को बनाने के लिए आप आगे देखिए इसे बनाते किस तरीके से हैं। तब तक मुझे जाने की अनुमति दीजिए, फिर मिलूँगी मैं आपको एक नए वीडियो के साथ। और शादी पार्टी में जाने के पहले ये फेशियल आप ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों, इस सीरम को बनाने के लिए आपने जो राइस वाटर निकाल के रखा था, इसमें आपको चलिए बताती हूँ क्या चीज़ें ऐड करनी है। यहाँ पे मैं ले रही हूँ हाफ स्पून रोज़ वाटर, जी हाँ। इसके बाद मैं इसमें जो ऐड करूँगी वो लूँगी एलोवेरा जेल। इस सीरम को आप वन वीक के लिए बना के स्टोर कर सकते हैं। तो एलोवेरा जेल आपको यहाँ पे एक बड़ा चम्मच लेना है, फ्रेश एलोवेरा जेल नहीं लेना है अगर आप इस सीरम को बना के स्टोर करते हैं तो, ठीक है। इसे डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पे हाफ स्पून आलमंड ऑयल डाला है, इसे भी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों, अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप यहाँ पे तीन विटामिन ई कैप्सूल भी ऐड करेंगे। मेरी स्किन ऑयली है इसलिए मैंने यहाँ पे विटामिन ई कैप्सूल ऐड नहीं किया है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद आप इसे एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करेंगे और फ्रिज में ही रखेंगे, रूम टेम्परेचर पे आप नहीं रखेंगे। और रोज़ाना लगाएंगे सीरम को आप।